Hello everyone, आप सबों का फिर से एक बार स्वागत है हमारे इस चैनल पे जिसका नाम है ani creations. और इस चैनल पे आपको ढेर सारी टेक से रिलेटेड Knowledgeable videos मिलती रहती है। थंबनेल देख करके आपको पता चल ही गया होगा, बात करने वाले हैं हम लोग यहाँ पे Nishtha 3.0 FLN courses, जिसका मॉड्यूल आ चुका है C5 और C6, तो उसे आप किस तरह से ज्वाइन कर पाएंगे, दीक्षा एप्लीकेशन में वो मॉड्यूल्स आपको कहाँ पे मिलेगा, और आज मैं बात करने वाली हूँ कि आप इसे इंग्लिश लैंग्वेज में किस तरह से ज्वाइन कर पाएंगे। ओके, इसके बाद वाली वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि आप हिंदी लैंग्वेज को किस तरह से ज्वाइन कर पाएंगे। तो वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाली है। और ये जो FLN का जो सीरीज़ चल रहा है C1, C2, C3, C4, C5, C6, ये सारे कंप्लीट करने हैं क्योंकि यहाँ पे आपको निपुण भारत का जो अभियान है उसे कंप्लीट करवाना है। तो चलिए फिर शुरू करते हैं इस वीडियो को। सारी डिटेल बताने वाली हूँ, सारी चीज़ें आपको यहाँ पे पता चल जाएंगी। वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पे न्यू हैं तो इसे कर लीजिए सब्सक्राइब, बेल बटन को दबा करके ऑल पे सेलेक्ट करके रखिए ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो डालूँ तो उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। आइए मूव कर लेते हैं अपने मेन कंटेंट की ओर। तो इसे शुरू करने के लिए सबसे पहले ओपन करना पड़ेगा अपना दीक्षा का एप्लीकेशन। अगर आपके पास दीक्षा एप्लीकेशन नहीं है तो आप प्ले स्टोर से इसे डाउनलोड कर सकते हैं। दीक्षा एप्लीकेशन को ओपन करने के बाद में कुछ इस तरह का सरफेस आपको देखने के लिए मिलेगा। जब आप फर्स्ट टाइम ओपन करोगे तो थोड़ा सा समय लगता है इसे ओपन होने में। ओपन होने के बाद में जो होम पेज है वो कुछ इस तरह से देखने के लिए मिलेगा, राइट। तो यहाँ पे ये होम पेज इस तरह से इसीलिए है क्योंकि यहाँ पे मैंने इसे लॉगिन किया हुआ है। अगर आपने लॉगिन नहीं किया हुआ है तो सबसे पहले आप इसे लॉगिन कर लेंगे। थ्री लाइंस पे क्लिक करेंगे, नीचे में जहाँ पे लॉग आउट दिख रहा है वहाँ पे आपको लॉगिन का ऑप्शन मिल जाएगा, तो पहले लॉगिन कर लीजिएगा। ओके, अब यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलेगा फीचर्ड का, यहाँ पे आपको देखना है और निष्ठा का कुछ टेम्पलेट्स यहाँ पे दिखेगा। यहाँ पे आपको एक ब्लू टेम्पलेट मिलेगा जहाँ पे लिखा हुआ रहेगा Nishtha FLN courses, बस इस पे आपको टच कर देना है। जैसे ही टच करेंगे यहाँ पे FLN के कई सारे कोर्सेज ओपन हो जाएंगे जो कि हिंदी और इंग्लिश दोनों में रहेंगे। आज बात करने वाले हैं कि इंग्लिश लैंग्वेज में किस तरह से ज्वाइन करना है, तो उसके लिए आप देख लीजिए यहाँ पे बहुत सारे FLN के C5, C6 के ही अलग-अलग मॉड्यूल्स दिए गए हैं, यानी कि I F L N, G F L N, G A F L N, I N D F L N, C five, C six अलग अलग। तो यहाँ पे कंफ्यूज मत होइएगा, सारी चीज़ें यहाँ पे सेम ही हैं, बस यहाँ पे किसी में NCERT का सर्टिफिकेट मिलेगा और किसी में आपको CBSE का सर्टिफिकेट मिलेगा। ओके, अच्छा, यहाँ पे एक चीज़ ध्यान दीजिएगा कि हो सकता है जब आप यहाँ पे दीक्षा एप्लीकेशन को ओपन करें तो मेरा जिस तरह से होम पेज दिखाई दे रहा वैसा आपका ना दिखाई दे।
तो ऐसी सिचुएशन में आपको क्या करना है, ऊपर में जो थ्री लाइंस दिखाई दे रहा है उस पर आपको टच कर देना है एंड यहाँ पे जो सेकंड ऑप्शन है वहाँ पे आपको टच कर देना है, राइट, स्विच टू क्लासिक वाले पे। जैसे आप टच करोगे, अब आप देखिए शायद आपका होम पेज कुछ इस तरह से दिखाई देता हो, राइट। तो यहाँ पे भी आपको जो है कोर्सेज देखने के लिए मिल जाएंगे, लेकिन यहाँ पे आपको कंप्लीट कोर्सेज जो होते हैं एफएलएन के वो ढूंढने में थोड़ी सी दिक्कत हो जाती है, इसलिए मुझे ये थोड़ा सा दिक्कत भरा लगता है। तो सिंपली आपको फर्स्ट वाला प्रोसेस जो है, जो मैंने बताया था होम पेज, वहीं आपको जाना है और उस होम पेज को पाने के लिए आपको सिंपली ऊपर में जो थ्री लाइन्स है वहाँ पे क्लिक करना पड़ेगा। फिर से सेकंड ऑप्शन पे आप टच कीजिए, आपको मेरे जैसा होम पेज देखने के लिए मिल जाएगा। एंड उसके बाद में आप कोर्सेज को कैसे सर्च कर सकते हैं फीचर्ड वाले सेक्शन में जा करके, ये मैंने आपको बता ही दिया है। यहाँ पे व्यू मोर पे क्लिक करके आपको सारे एफएलएन के दिख जाएंगे, हिंदी और इंग्लिश। यहाँ पे हम बात करेंगे C B S E G A F L N C five की। टच कीजिए, जैसे ही आप यहाँ पे टच करोगे कुछ इस तरह का ऑप्शन देखने के लिए मिल जाएगा। इसका जो लास्ट डेट है यानी कि कोर्स को ज्वाइन करने का वो है 25 दिसंबर। तो 25 दिसंबर से पहले पहले आपको इसे ज्वाइन करना पड़ेगा और इसे कंप्लीट करने का जो लास्ट डेट है वो है 31 दिसंबर, यानी कि 31 दिसंबर से पहले पहले आपको इस कोर्स को कंप्लीट करना पड़ेगा, वरना फिर ये क्लोज हो जाएगा, आप इसे कंप्लीट नहीं कर पाएंगे। तो यहाँ पे आपको सारे कोर्स मॉड्यूल्स भी देखने के लिए मिल जाएंगे, असेसमेंट भी यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएगा आपको। यहाँ पे आपको ज्वाइन कोर्स पे क्लिक करना है अगर आपको इसे ज्वाइन करना है तो। जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करोगे कुछ इस तरह का पॉपअप मिलेगा, छोटे से जो बॉक्स है उस पर आपको टिक कर देना है। जैसे यहाँ पे टिक करोगे या तो आप शेयर कर सकते हो या फिर आप डू not share करके भी इस कोर्स को ज्वाइन कर सकते हो। अभी आप देख सकते हैं यहाँ पे जो है कोर्स मैंने ज्वाइन कर लिया है, स्टार्ट लर्निंग का ऑप्शन आ रहा है। स्टार्ट लर्निंग पे क्लिक करके इस कोर्स को स्टार्ट किया जा सकता है। यहाँ पे जितने भी कोर्सेज दिए गए हैं, जितने भी टॉपिक्स दिए गए हैं, सारे को आपको कंप्लीट करना है, अच्छे से पढ़ना लिखना सब कुछ करना है। एंड उसके बाद में लास्ट में आपको मिलेगा एक असेसमेंट का ऑप्शन। असेसमेंट की डिटेल देने से पहले चलिए यहाँ पे F L N C six को भी ज्वाइन कर लिया जाए, यानी कि C B S E G A F L N C six English language में यहाँ पे मैं बता रही वाली हूँ। तो यहाँ पे सारी चीज़ें इंग्लिश में होंगी, यानी कि कोर्स मॉड्यूल, सारे टॉपिक, सारी चीज़ें इंग्लिश में होंगी। यहाँ पे भी आपको ज्वाइन कोर्स पे क्लिक करके जस्ट छोटे से बॉक्स पे टिक करके आपको इसे ज्वाइन कर लेना है। यहाँ पे भी आपको लास्ट ज्वाइनिंग डेट है 25 दिसंबर और इसे कंप्लीट करने का लास्ट डेट है 31 दिसंबर। तो दोनों में चीज़ें सेम हैं। अब यहाँ पे बात करते हैं असेसमेंट की। तो यहाँ पे C B S E G A F L N C five हो या फिर सी सिक्स हो, दोनों में आपको असेसमेंट मिलेंगे और दोनों में आपको 20-20 क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। दोनों यहाँ पे एफ एल एन में आपको कम से कम 70% मार्क्स लाना होगा, यानी कि 20 प्रश्नों में से आपको कम से कम 14 प्रश्नों के उत्तर सही देने होंगे।
अगर आप 14 प्रश्नों के उत्तर सही दे देते हैं तभी जाकर के आपको यहाँ पे सर्टिफिकेट मिलेगा। अगर आप यहाँ 14 से कम नंबर लाते हो तो फिर आपका सर्टिफिकेट यहाँ पे जनरेट नहीं होगा। यहाँ पे आपको 3 चांस मिलेगा, यानी कि आप 3 बार में 70% मार्क्स ला सकते हो। अगर 3 बार में भी 70% मार्क्स लेकर के नहीं आए तो फिर आपका यहाँ पे ये क्लोज हो जाएगा असेसमेंट, आप इसे कंप्लीट नहीं कर पाएंगे। तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। यहाँ पे आपको किसी किसी मॉड्यूल में इस तरह का एरर देखने के लिए मिल जाएगा जहाँ पे आपका कंटेंट ओपन नहीं होगा। तो इसके लिए अलग से वीडियो आने वाली है जिसमें इन सारे प्रॉब्लम्स का सॉल्यूशन मैं बताने वाली हूँ। तो यहाँ पे मैंने बता दिया कि आप दीक्षा एप्लीकेशन में कोर्स को कैसे सर्च करेंगे इंग्लिश लैंग्वेज के लिए और किस तरह से ज्वाइन करेंगे। असेसमेंट की भी सारी डिटेल मैंने बता दी। अब बात कर लेते हैं यहाँ पे आंसर शीट की। तो जैसा कि मैंने अभी बताया कि यहाँ पे आपको फाइनल असेसमेंट में सर्टिफिकेट पाने के लिए कम से कम 14 नंबर लाने पड़ेंगे। तो आपके पास समय है, अच्छे से इसे पढ़िए, मेहनत कीजिए और अच्छे तरीके से असेसमेंट भरिए, आप 14 से भी अधिक नंबर ला सकते हैं। बट यहाँ पे ऑफ़र उन लोगों के लिए है जिनके पास समय नहीं है या फिर जो काफ़ी व्यस्त है अपनी लाइफ में, उनके लिए मैंने आंसर शीट तैयार कर दिया है। यहाँ पे आपको दोनों मॉड्यूल यानी कि C5 और C6 दोनों के आंसर शीट मिल जाएंगे जो कि 40 प्लस होंगे, जिससे आप आराम से अपने असेसमेंट में पास हो सकते हैं और 100% सर्टिफिकेट ले सकते हैं। इसके लिए यानी कि आंसर शीट पाने के लिए आपको स्क्रीन पे दिए गए व्हाट्सएप नंबर पे व्हाट्सएप करना है और बताना है कि आपको कौन से मॉड्यूल के लिए आंसर शीट चाहिए। याद रखिएगा, ये जो आंसर शीट प्रोवाइड किया जाएगा वो पेड होगा, यानी कि इसके लिए आपको थोड़े से पैसे खर्च करने पड़ेंगे क्योंकि अगले बंदे ने इसके लिए मेहनत की हुई है। तो अगर आपको आंसर शीट चाहिए तो जल्दी से स्क्रीन पे दी गए व्हाट्सएप नंबर पे व्हाट्सएप कीजिए, आपको आंसर शीट प्रोवाइड करवा दिया जाएगा। आंसर शीट आपको हिंदी लैंग्वेज और इंग्लिश लैंग्वेज दोनों में मिल जाएगा, यानी कि दोनों FLN C5 और C6 का हिंदी लैंग्वेज में अगर आंसर शीट चाहिए वो भी आपको मिल जाएगा, और अगर आपको इंग्लिश लैंग्वेज में आंसर शीट चाहिए तो वो भी आपको मिल जाएगा। तो देरी नहीं करना है, फटाफट से स्क्रीन पे दिए गए व्हाट्सएप नंबर पे व्हाट्सएप कीजिए और बताइए कि आपको कौन से आंसर शीट चाहिए। तो उम्मीद है सारी चीज़ें आपको समझ में आ गई होंगी। अगर कोई दिक्कत है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछ लीजिए। आज की इस वीडियो में दोस्तों बस इतना ही। अगर वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक ज़रूर कीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल बटन को दबाइए, ऑल पे सेलेक्ट करके रखिए ताकि जब भी मैं कोई वीडियो डालूँ तो उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। तो हम लोग मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।